हर्ष भैया जल्दी जाइए, आपको पापा नहाने के लिए बुला रहे हैं।
अरे मायरा, सच कहूँ तो मुझे बिल्कुल भी नहाने का मन नहीं कर रहा है। वो पापा मुझे ज़बरदस्ती नहा देते हैं।
छी छी भैया, आप कितने आलसी हैं, आपको तो बिल्कुल भी नहाने का मन नहीं करता है। अच्छा मैं अभी जाकर पापा को कहती हूँ, तब आपकी खैर नहीं। <laughs> पापा देखिए, हर्ष भैया नहीं नहाना चाहते हैं।
अरे रुक मायरा, उफ, काश यहाँ पर स्विमिंग पूल होता तो मैं डेली नहाता, किसी को कहने की कोई ज़रूरत नहीं होती। ऐसे मुझे टब में पानी भरकर नहाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
पापा देखिए ना, भैया नहीं आ रहे हैं नहाने। मैंने बहुत कहा लेकिन भैया सुन ही नहीं रहे हैं।
क्या? चलो हर्ष, आज तुम्हें ठंडे पानी से नहीं नहाना पड़ेगा। नहीं पापा, पहले आप नहा लीजिए, उसके बाद मैं नहा लूँगा। नहीं हर्ष, पहले तुम्हें ही नहलाऊंगा, उसके बाद मुझे बहुत सारे कपड़े धोने हैं। हम्म, कोई बहाना नहीं चलने वाला है, चलो अभी के अभी नहला देता हूँ। यहाँ पर बैठो हर्ष। पहले मैं पानी छूकर देखता हूँ कि पानी गर्म है या ठंडा। मायरा, तुमने पापा से शिकायत की है ना? अच्छा मैं नहाने के बाद सीधे दुकान जाऊंगा और वहीं पर चॉकलेट खरीद के खा लूंगा, तुम्हें बिल्कुल भी नहीं दूंगा और तुम रोती रह जाओगी। मायरा हर्ष, तुम दोनों यहीं पर रहो, तब तक मैं गर्म पानी लेकर आता हूँ। गीता, गर्म पानी हो गया है।
हाँ हाँ, मैंने पानी गर्म कर दिया है और बाल्टी में भी रख दिया है, आप आकर ले जाइए।
अरे इतना गर्म पानी करने की क्या ज़रूरत थी। अच्छा मैं अभी इसे ले जाता हूँ। कार्तिक गर्म पानी लेकर बाथरूम में जा रहा है।
हर्ष भैया, पापा गर्म पानी लेकर आ गए हैं, अब आप नहा लीजिए, आपको बिल्कुल भी ठंडा नहीं लगेगा।
अब तो मैं मम्मी के पास जा रही हूँ क्योंकि मैं मम्मी के साथ ही नहाऊंगी। देखना हर्ष, इस पानी से नहाओगे तो तुम्हें बिल्कुल भी ठंडा नहीं लगेगा। अब ठंडा लग रहा है क्या हर्ष? ओ, नहीं पापा, पानी की वजह से ठंडा नहीं लग रहा है, लेकिन हवा चल रही है तो उसके वजह से बहुत ठंडा लग रहा है। अच्छा कोई बात नहीं हर्ष, मैं तुम्हें जल्दी से नहला देता हूँ, फिर धूप में चले जाना। आंख बंद कर लो हर्ष, मैं तुम्हें अच्छे से शैम्पू लगा देता हूँ। आ पापा, आंख में शैम्पू लग रहा है, जल्दी से पानी डालिए। पापा जल्दी पानी डालिए, आंख में मिर्च जैसी लग रही है। अच्छा हर्ष रुको, अभी पानी डाल देता हूँ।
बस बस हो गया हर्ष, अब आंख में नहीं लगेगा। पापा अब कभी भी मुझे शैम्पू मत कीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा आंखों में लगती है। अब तुम्हें साबुन लगा देता हूँ, उसके बाद तुम अच्छी तरह से नहा लोगे। पापा आप मुझे खुशबू वाली साबुन लगा दीजिए। ये रहा साबुन, अच्छा अभी मैं लगा देता हूँ। पापा अब मैं धूप में चला जाता हूँ। ठीक है हर्ष, छत पर चले जाओ। मम्मी जल्दी से मेरे कपड़े लाइए, मुझे बहुत ठंड लग रही है।
अच्छा रुको हर्ष, अभी तुम्हें तौलिए से पोंछ देती हूँ, उसके बाद धूप में चले जाना।
मम्मी जल्दी से मेरे कपड़े दीजिए।
भैया कैसा लग रहा है नहाकर?
अरे मायरा, मैंने तो नहा लिया, अब तुम्हारी बारी। नहाने के बाद बहुत ही अच्छा लग रहा है, अब जल्दी से तुम भी नहा लो मायरा।
ये लो हर्ष, मैंने तुम्हारे लिए कपड़े निकाल दिए हैं, अब जल्दी से पहना देती हूँ।
ठीक है मम्मी, जल्दी से पहना दीजिए।
इधर कार्तिक भी नहा रहा है।
अरे नहाने में कितना अच्छा लग रहा है। चलो बहुत ही गर्म पानी बच गया है, अब मैं अच्छे से नहा लेता हूँ आज। चलो मैंने तो नहा लिया। अरे मेरे तौलिया कहाँ गए? अरे शायद मैंने उसे कुर्सी पर ही रख दिया है। अच्छा गीता, जल्दी से मेरे तौलिए लेकर आओ।
चलो हर्ष, तुम्हें कपड़े पहना दिया है, अब जल्दी से तुम धूप में चले जाओ। हाँ मैं अभी तौलिए लेकर आ रही हूँ।
ठीक है मम्मी, अब मैं धूप में चला जाता हूँ।
ये रहा, अब मैं जल्दी से ले जाती हूँ। ये लीजिए, आप हमेशा तौलिए छोड़कर चले आते हैं।
अरे हर्ष को मनाने में मैं तौलिए वहीं पर छोड़कर चला आया।
अच्छा कोई बात नहीं है, अब मैं और मायरा जाकर नहा लेते हैं। चलो मायरा, साथ में नहाते हैं। चलो मायरा, अब हम दोनों नहा लेते हैं, वैसे बहुत टाइम हो गया है। ठीक है मम्मी, चलिए नहाते हैं। वैसे आज मेरे बाल भी धोने हैं तो बहुत ही टाइम लगेगा नहाने में। हाँ मायरा, चलो अब अपने और तुम्हारे कपड़े जल्दी से निकाल लेती हूँ। अरे हर्ष, तुम अभी तक यहीं पर हो, जल्दी से धूप में चले जाओ, तुम्हें ठंड नहीं लग रही है क्या?
ओ मम्मी, मैं कुछ सोच रहा था। अच्छा कोई नहीं, मैं अब छत पर चला जाता हूँ। मैं छत पर थोड़ी ना जाऊँगा, मैं तो सीधा दुकान में ही जाऊँगा।
मम्मी आप जाइए नहाने। मम्मी तो नहाने जा ही नहीं रही है जल्दी। मैं तो रवि के पापा के दुकान में जाऊंगा, उसका दुकान पास में ही है।
इधर राधा छत पर से नीचे आ रही है कंबल लेके। चलो धूप में कंबल अच्छी तरह से सूख गया है, अब मैं इसे जल्दी से घर में रख देती हूँ। चलो इसे यहाँ पर ही रख देती हूँ और ये वाला कंबल ले जाकर धूप में सुखा लेती हूँ। अरे मैं तो भूल ही गई, मुझे पानी लेकर छत पर जाना था मीना दीदी के लिए। अच्छा मैं जल्दी से एक गिलास पानी लेकर चली जाती हूँ, फिर उसके बाद ब्लैंकेट लेकर चली जाऊंगी। पहले पानी ही देकर आती हूँ। अरे गर्म पानी तो खत्म हो गया है, मुझे फिर से गर्म पानी करना होगा। राधा पानी लेकर आओ जल्दी। दीदी रुक जाइए, मैं अभी पानी गर्म कर रही हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा। अच्छा कोई बात नहीं राधा।
थोड़ा ज़्यादा ही पानी गर्म कर लेती हूँ।
इधर कार्तिक कपड़े भी पहन लिया है।
चलो अब इस कपड़े को धो लेता हूँ।
इधर कार्तिक कपड़े धो रहा है और इधर मायरा और गीता नहाने जा रहे हैं। अच्छा मायरा, सबसे पहले तुम्हारे दोनों चोटी खोल देते हैं, उसके बाद तुम्हारे बाल भी धोना है। मम्मी ठीक से चोटी खोलिए, बहुत ही दुख रहा है। अच्छा मायरा जरा मेरी तरफ देखो तो। हाँ मम्मी। अरे बाप रे, तुम तो खुले बालों में बिल्कुल भूतनी की तरह दिख रही हो। क्या मम्मी मैं बिल्कुल भूतनी की तरह दिख रही हूँ? तब तो आपको मुझसे डर लगना चाहिए। <laughs> चलिए मम्मी अब मुझे जल्दी से नहला दीजिए।
मायरा तुम कितनी अच्छी हो, बहुत ही अच्छे से नहा लेती हो। और वो हर्ष नाटक करता है जब उसे नहलाने जाते हैं तो। हाँ मम्मी, हर्ष भैया को तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा लगता है, वो बिल्कुल भी नहीं नहाना चाहते हैं।
अच्छा मायरा रुको, अब मैं तुम्हारे बालों में शैम्पू लगा देती हूँ। मायरा साइड में शैम्पू रखा हुआ है, जरा देना। हाँ मम्मी अभी देती हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली कहानी के साथ। Thanks for watching this video.